जी हां, नमस्कार साथियों, एक और बड़ी खबर कोटा जिले से मिल रही है। कोटा के गुमानपुरा थाना इलाके से एक और बड़ी खबर सामने आई है। दरअसल चार जुलाई के मामले में पुलिस ने खुलासा कर दिया। जानकारी में सामने आ रहा है कि चार जुलाई को प्रेस की दुकान के सामने सांधिग्रस्तता के चलते शामिल था। राहगीरों की सूचना पर पुलिस प्रशासन मौके पर पहुंची, जहां पर बताया जा रहा है कि जिसकी पहचान कराई गई तो प्रेस की दुकान लगाने वाला सुरेश धोबी था। ऐसे में पुलिस ने जब मौके से सीसीटीवी फुटेज खंगाले तो तकनीकी अनुसंधान किया तो इस दौरान एक सीसीटीवी फुटेज मिला जिसमें कुछ शक्ल धुंधली आ रही थी। इस दौरान पहचान नहीं हो पाई थी। बताया जा रहा है कि एक शख्स के बारे में पता लगा। सीसीटीवी फुटेज में नजर आ रहे तीन युवक में से एक की पहचान हो पाई थी और जानकारी में सामने आ रहा है कि वो कुछ दिन पहले ही कोटा में पीटीईटी एग्जाम देने के लिए आया था और पीटीईटी एग्जाम देने के बाद अपने दोस्तों के साथ इसमें शामिल हो लिया। अब फिलहाल पुलिस प्रशासन ने कार्रवाई करते हुए तीनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया, जिसमें कुलदीप मीणा, प्रदीप मीणा और राहुल उर्फ पिंटू मीणा, इन्हें पुलिस ने हिरासत में लिया और पूछताछ की जा रही है। शुरुआती पूछताछ में बताया कि तीन जुलाई की रात को कुलदीप और राहुल रात के समय वाटर कूलर से पानी लेने गए थे। उसी समय कुलदीप सुरेश की दुकान के पास टॉयलेट के लिए गया हुआ था। सुरेश ने उसे टोका, जिसके बाद उसने बीच कहा सुनी हो गई, लेकिन वहां से वापस लौट गया और अपने दोस्त प्रदीप मीणा को साथ लेकर आए। तभी नींद में उन्हें यह अंजाम दिया और मौके पर वहीं से छोड़कर फरार हो गए। अब फिलहाल पुलिस ने कार्रवाई करते हुए हिरासत में ले लिया और मामले की जांच की जा रही है। तो दोस्तों, आप सभी को इस प्रकार की खबर दिखाना विचलित करना नहीं और ना ही आपकी भावनाओं को ठेस पहुंचाना है, बल्कि समाज में घटित होने वाली सभी घटनाओं से सचेत रखना है। सो दोस्तों, प्रदेश भर की तमाम खबरों के लिए बने रहिए चैनल से। अगर आप चैनल से नहीं जुड़े हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों।